हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा Diwali आने वाली है और Diwali आएगी तो दोस्तों हमारी भी Diwali होनी चाहिए। तो दोस्तों इसलिए आज आपके लिए मैं दो ऐसे stocks लेके आया हूं जिसको अगर आप कंसिडर करते हैं Diwali तक वो आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि Diwali पे हम भारतीय दोस्तों क्या करते हैं, हमारा एक ये हमारा फंक्शन है इतना बड़ा जिस पे हम ख़रीदारी करते हैं, अच्छी ख़रीदारी करते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे कि आपको पता है कोरोना वायरस के बाद थोड़ी सी यहाँ पर मेंटेलिटी, थोड़ी सी यहाँ पर लाइफस्टाइल लोगों की चेंज हो चुकी है। लोग जो है फिजिकल डिस्टेंसिंग पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो दोस्तों फिजिकल डिस्टेंसिंग को मद्देनज़र रखते हुए आज आपके लिए ऐसे दो स्टॉक लाया हूँ मुझे जिसका लगता है आने वाले इस Diwali में बहुत ज़्यादा ये stocks, ये कंपनी बहुत ज़्यादा सेल करने वाली है। Because of physical distancing लोग चाहते हैं कि हमारे पास खुद का एक व्हीकल हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ व्हीकल इंडस्ट्री यानी टू व्हीलर सेक्टर की, जिसमें कि Diwali पे अच्छा खासा यहाँ पर एक पेनिट्रेशन हो सकता है, क्योंकि अब जो हर मिडिल क्लास आदमी है वो चाह, चाहेगा कि हमारे पास भी एक खुद का व्हीकल हो। तो उसके लिए दोस्तों आज मैं आपके सामने दो स्टॉक लेके आया हूँ। पहला स्टॉक है हीरो मोटोकॉर्प, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और मैं आपको इसके चार्ट पर भी लेके चलूँगा, टेक्निकल एनालिसिस करेंगे दोस्तों। हम यहाँ पर देखेंगे कि हमको किस लेवल पे इसको खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए, या फिर हमको यहाँ पर फ्रेश बाइंग कब ले करनी चाहिए, रेजिस्टेंस क्या हो सकता है इसका। और दूसरा स्टॉक की भी बात करेंगे दोस्तों, इसी सेक्टर का है वो, टू व्हीलर सेक्टर का, ऑटो सेक्टर का आप मान सकते हैं उसको, तो आप उस पर भी ज़रूर आपको हम गाइडेंस करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए दोस्तों यहाँ पर लाते रहते हैं। बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं हीरो मोटोकॉर्प की। जैसे कि आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं दोस्तों, बहुत अच्छी कंपनी है। यहाँ पर मुझे लगता है कि इसकी जो टू व्हीलर सेगमेंट है जो इसका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अब की बार सेल करने वाला है। हीरो मोटोकॉर्प के अंडर ब्रांड जितने भी आते हैं काफ़ी ज़्यादा बिकने वाले हैं, क्योंकि लोग चाहते हैं फिजिकल डिस्टेंसिंग रहे, तो वो अब खुद का व्हीकल लेना पसंद कर रहे हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट और ऊबर ओला को दोस्तों यहाँ पर अवॉइड कर रहे हैं लोग because of this corona virus. लोग यहाँ पर मुझे लगता है अच्छी खासी खरीदारी करेंगे इस दशहरा, इस धनतेरस, इस Diwali पे। तो हीरो मोटोकॉर्प यहाँ पर पहली पसंद निकल के सामने आता है। तो यहाँ देखिए मार्केट कैप कंपनी का अच्छा खासा है और कंपनी पे जीरो डेट है, मतलब वर्चुअली डेट फ्री कंपनी है, नेग्लिजिबल डेट है। आर ओ सी देखिए ज़बरदस्त सत्ताईस परसेंट का है, आर ओ ई बाईस परसेंट का है और स्टॉक का पी छब्बीस का है, इंडस्ट्री का पी छियालीस का है, मतलब अभी अच्छे भाव पे यहाँ पर अवेलेबल है। और इसका अभी जो करंट प्राइस चल रहा है तैंतीस सौ चौदह के आसपास चल रहा है। हाई इसने तैंतीस सौ अस्सी के आसपास बनाया था और जो इसका ऑल टाइम हाई है वो भी हम ज़रा इस पर अभी चार्ट पे देखते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों इसके, इसके हम बैलेंस शीट की प्रॉफिट एंड लॉस हम ज़रा चेक कर लेते हैं। इस पर आप देखिए कंपनी यहाँ पर सेल्स देखिए पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस कंटिन्यूस हर ईयर में यहाँ पर बढ़ती हुई सेल दिख रही है। लेकिन यहाँ पर मार्च में थोड़ा सा आपको पता है जब पेंडेमिक हुआ था, लॉकडाउन हुआ था, इसकी वजह से लोग यहाँ पर जो मार्केट में कंजम्पशन बहुत कम हुआ था, डिमांड बहुत कम हुई थी। जो भी आप सेक्टर ले लीजिए, चाहे एफ एम सी जी, चाहे ऑटो सेक्टर, चाहे कोई सा भी कंज्यूमर ड्यूरेबल ले लीजिए, वहाँ पर थोड़ी सी डिमांड कम हुई थी। तो यहाँ पर टू व्हीलर सेगमेंट की भी डिमांड कम हुई थी लोग, क्योंकि लोग घर पे बैठे हुए थे। यहाँ आप देखिए पिछले बारह महीने का चौबीस हज़ार तो कम हुआ है सेल्स, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं दोस्तों। जैसा कि अब आप देख रहे हैं Diwali आने वाली है, यहाँ पर इंडियन जो है इकोनॉमी ऑलरेडी ओपन हो चुकी है, अनलॉक 5.0 ऑलरेडी आ चुका है, तो सब कुछ यहाँ पर इंडस्ट्री ओपन हो रही है धीरे धीरे। नेट प्रॉफिट देखिए आप कंटिन्यूस यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखेगा आपको ईयर ऑन ईयर, यहाँ पर देखिए बढ़ता हुआ दिख रहा है, लेकिन लास्ट ट्वेल्व मंथ्स का यहाँ पर आपको नेट प्रॉफिट थोड़ा सा कम दिखेगा, तो वो आपको मैंने रीज़न बता दिया क्यों। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी हल्का सा कम है पिछले साल के मुकाबले, सॉरी पिछले साल के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम होता हुआ दिख रहा है, रीज़न सेम है। चलिए ये हो गया बैलेंस शीट हम यहाँ पर कंपनी की देखते हैं। तो कंपनी के जो रिजर्व्स है यहाँ पर देखिए कंपनी के रिजर्व्स अच्छे खासे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं मार्च 2020 तक, तो ये अच्छी बात है। और जो फिक्स्ड एसेट है कंपनी की यहाँ भी बढ़ रही है, मतलब कंपनी जो है इन्वेस्ट कर रही है अपनी कैपिटल यहाँ पर फिक्स्ड एसेट ले रही है, जो भी इसकी कैपेसिटी एक्सपेंशन है उसके लिए या फिर जो भी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है उनके लिए यहाँ पर फिक्स्ड एसेट यहाँ पर परचेज कर रही है, तो ये अच्छी बात है, कंपनी यहाँ पर इन्वेस्ट कर रही है। और जो कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस है वो भी यहाँ पर थ्री नाइन्टी वन है, तो ये भी यहाँ पर देखने लायक बात है। तो ये थी इसकी। अब यहाँ पर हम सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों देखते हैं इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। आप देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ पर कंपनी के पास है चौंतीस, जो प्रमोटर्स है उनके पास है चौंतीस परसेंट का स्टेक, एफ I S के पास है तैंतीस परसेंट का स्टेक। एफ I S ने यहाँ पर अपनी होल्डिंग बढ़ाई है सितंबर क्वार्टर में, तो उनकी नज़र में भी शायद यह होगा कि जो फेस्टिवल सीज़न है वो आने वाला है और यहाँ पर डिमांड यहाँ पर काफ़ी इंक्रीज़ हो सकती है। डी I S ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पर देखिए सितंबर क्वार्टर में बढ़ाई है, बाईस हो गई है इक्कीस से जो जून क्वार्टर में थी। पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है पब्लिक को होल्डिंग अपनी बढ़ानी चाहिए, ऐसा मेरा यहाँ पर रिसर्च कहता है। अब चलिए दोस्तों जल्दी से हम इसके टेक्निकल पे चलते हैं। टेक्निकल पे यहाँ देखिए मैंने ऑलरेडी चार्ट ओपन कर रखा है और यहाँ मैंने एक रेजिस्टेंस, ये जो मैंने एक ब्लैक लाइन यहाँ पर आपको दिख रही है ये मैंने ऑलरेडी लगाई हुई है, जो कि है इसका सपोर्ट था पहला, जो कि इसने ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है। 3198 पे जो इसका सपोर्ट था, यहाँ पर देखिए ऑलरेडी कंपनी ने ब्रेकआउट दे दिया है और अभी ट्रेड कर रही है 3364 पे। तो 3364 पे अभी ट्रेड कर रही है, तो इसका मतलब ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम भी अच्छा खासा आ रहा है, ब्रेकआउट अच्छा खासा दिया है। तो दोस्तों यहाँ से जो इसका ऑल टाइम हाई है कंपनी ने जो बनाया है वो देखिए आप इकतालीस सौ के आसपास है। तो अब जो इसका नेक्स्ट जो टारगेट हो सकता है वो हो सकता है, यहाँ पर दोस्तों क्लियरली नज़र आता है Diwali की वजह से मुझे यहाँ से सीधा सीधा कंपनी में जो यहाँ से टारगेट दिखता है वो सैंतीस सौ के आसपास दिखता है। यहाँ से अराउंड सैंतीस सौ के आसपास मानिए आप। तो अगर आप तैंतीस सौ से लेके सैंतीस सौ लें तो ये कितना परसेंट होता है आप यहाँ पर देख लीजिए कितना परसेंट है। चलिए हम देख लेते हैं जल्दी से कितना परसेंट ये।
इंक्रीज़ है यहाँ से, कितना परसेंट आपको Diwali तक मिल सकता है। तो दोस्तों ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट के आसपास आप यहाँ पर देख सकते हैं Diwali तक आपको रिटर्न यहाँ पर मिल सकता है अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहें। Because of this festival season यहाँ पर डिमांड बढ़ने वाली है। तो आप देखिए पंद्रह परसेंट रिटर्न आपको सीधा सीधा मिल रहा है और ऑल टाइम हाई जो है इसका इकतालीस सौ के आसपास है, तो यहाँ तक जाने की पूरी क्षमता रखता है। तो आप उस हिसाब से यहाँ पर अपना ड्यू डिलीजेंस करके एक अपनी पोजीशन बना सकते हैं दोस्तों। तो ये मेरा एक व्यू था आपके लिए हीरो मोटोकॉर्प पे। अब दूसरा जो पिक है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, वो भी सेम इसी फील्ड से है, इसी इंडस्ट्री को बिलोंग करता है, तो वो है बजाज ऑटो। जी हाँ दोस्तों, Bajaj auto two wheeler industry का ये भी एक बेताज बादशाह है बजाज ऑटो। इसके भी काफ़ी ज़्यादा ब्रांड्स हैं जो बिकते हैं, जिसमें से बजाज आप आपके पास भी होंगी कोई ना कोई बाइक तो बजाज की भी। चलिए हम सबसे पहले मार्केट कैप देखते हैं। मार्केट कैप देखते हैं इसका। देखिए हीरो को मोटोकॉर्प से भी अच्छा मार्केट कैप है, बड़ा मार्केट कैप है, एटी सेवन थाउजेंड का है। स्टॉक का पी नाइनटीन का है, इंडस्ट्री का पी चौदह का है, तो मतलब अच्छे खासे वैल्यूएशंस पे अभी अवेलेबल है। प्लेज परसेंटेज जीरो है प्रमोटर की, चौवन परसेंट के आसपास यहाँ पर प्रमोटर होल्डिंग है। और डेट देखिए बिल्कुल नेग्लिजिबल डेट है कंपनी के पास, और ज़बरदस्त यहाँ पर आर ओ सी ई है तीस का और आर ओ ई है पच्चीस के आसपास। तो हम ज़रा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट भी देख लेते हैं। कंपनी की फंडामेंटल्स चेक करना दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए सेल्स आठ हज़ार से बढ़ती हुई उनतीस तीस हज़ार तक पहुँच गई दो हज़ार उन्नीस में, और जो दो हज़ार बीस है उसमें आपको पता है पेंडेमिक की वजह से सेल्स डाउन हुई है, तो ये यहाँ पर देख सकते हैं आप। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी यहाँ पर डाउन हुआ है हल्का सा, लेकिन आप देख लिए लास्ट ईयर्स आप देखेंगे जो रिसेंट पास्ट जो ईयर्स है उन पर continuous operating profit margin company का बढ़ता हुआ दिख रहा है। नेट प्रॉफिट भी देखिए यहाँ से बढ़ता हुआ पाँच सौ करोड़ से बढ़ता हुआ आज मार्च दो हज़ार बीस तक पाँच हज़ार करोड़, और जो लास्ट ट्वेल्व मंथ्स का जो है पैंतालीस सौ करोड़ के आसपास है। तो ये थी इसकी प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। तो दोस्तों यहाँ पर हम बैलेंस शीट भी देख लेते हैं कंपनी के। कंपनी की बैलेंस शीट देखिए आप ज़बरदस्त, यहाँ पर फिक्स्ड एसेट जो है कंपनी के यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक्सपेंशन कैपेसिटी अपनी बढ़ाने के लिए हो सकता है यहाँ पर कंपनी कुछ मैन्युफैक्चरिंग बड़े बड़े जो एसेट्स होते हैं वो यहाँ पर परचेस कर रही है। तो ये एक अच्छी यहाँ पर बैलेंस शीट है कंपनी की। Balance sheet point of view से अच्छा यहाँ पर एक फिक्स्ड एसेट बढ़ रहा है कंपनी के, और यहाँ पर कैपिटल वर्किंग प्रोग्रेस भी यहाँ पर अच्छी खासी दिख रही है, और कंपनी के पास रिजर्व्स भी अच्छे खासे हैं इक्कीस हज़ार करोड़ के, और बोरोइंग्स देखिए नेग्लिजिबल। चलिए अब इसका हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए आप, प्रमोटर्स ने यहाँ पर अपनी हल्की सी हिस्सेदारी बढ़ाई है जून में, और जो है एफ I S की ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, डी I S ने भी यहाँ पर बढ़ाई है अपनी हिस्सेदारी, और पब्लिक के पास भी अच्छे खासी यहाँ पर स्टेक है इसके। अब चलिए जल्दी से हम इसका टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। फंडामेंटल कंपनी के काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। बजाज ऑटो का चार्ट हम निकाल लेते हैं।
चलिए देख लेते हैं बजाज ऑटो पे हमको कहाँ पर टारगेट क्या हो सकते हैं हमारे लिए और क्या हमारे लिए support and resistance Bajaj auto के हो सकते हैं, हम चेक कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो बजाज ऑटो भी दोस्तों ऑलमोस्ट अपना हाई बनाया था इसने, जैसे कि आप देख सकते हैं पैंतीस सौ के आसपास अपना हाई बनाया था इसने। लेकिन अब ये, अब देखिए ये अपने ऑलरेडी यहाँ पर आप दोस्तों यहाँ पर बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न दिख रहा है इसका, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर वॉल्यूम देखिए अब अच्छा खासा आ रहा है यहाँ पर, और लेकिन इसने और इसने ब्रेकआउट भी दे दिया है अपना, जो इसका तीन हज़ार बयालीस का जो इसका एक रेजिस्टेंस था इस पर इसने ब्रेकआउट ऑलरेडी दे दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रेकआउट दे दिया है, तीन हज़ार चौवन के आसपास चल रहा है। तो इसका जो नेक्स्ट टारगेट होगा दोस्तों वो सीधा सीधा यहाँ से दिखता है, सीधा सीधा यहाँ से नज़र आ रहा है टारगेट, जैसे कि आपको दोस्तों टारगेट दिख रहा है सीधा सीधा बत्तीस सौ सत्तर के आसपास। अगर हम इसका यहाँ से परसेंटेज निकालें तो आपको सीधा सीधा यहाँ से रिटर्न मिल रहा है, सीधा सीधा आठ परसेंट का रिटर्न मिल रहा है दोस्तों। Diwali आने वाली है एक महीने में, तो यहाँ पर आपको देखिए Diwali तक हो सकता है आठ परसेंट का रिटर्न यहाँ से आपको देखने को मिल जाए। और ऑल टाइम हाई जब इसका देखेंगे हम तो ऑल टाइम हाई को अगर टच करता है अपने तो यहाँ से आप रिटर्न फिर से देख लीजिए इसके, तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिलते हैं ऑलमोस्ट तेरह से चौदह परसेंट के रिटर्न। तो ये था दोस्तों बजाज ऑटो का जो टेक्निकल एनालिसिस। और अगर यहाँ से थोड़ा सा करेक्ट होता है तो इसका जो सपोर्ट होगा उनतीस सौ के आसपास होगा, तो उनतीस सौ पे आप यहाँ पर अच्छी खासी खरीदारी कर सकते हैं। Diwali की दो पिक्स थी दोस्तों आपके लिए, ये मेरी तरफ से, I hope आपको अच्छा लगा होगा एक एनालिसिस जो रिसर्च मेरी है, तो अच्छा लगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for your time, take care, bye bye.